नमस्कार दोस्तों, हमारे channel home remedies of life care में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा डिप्रेशन दिमाग को कैसे प्रभावित करता है। जी हां दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो की अपडेट मिलती रहे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। डिप्रेशन एक मानसिक बीमारी है जो आपके दिमाग के स्वास्थ्य को प्रभावित करती है और मस्तिष्क के ऊतकों को नुकसान पहुंचाती है। डिप्रेशन के संकेत दिखने पर इन्हें अनदेखा न करें। इसके कारण आपका दिमाग लंबे समय के लिए प्रभावित हो सकता है। डिप्रेशन को आमतौर पर एक मूड डिसऑर्डर के रूप में जाना जाता है, जो आपके विचार, अनुभव और व्यवहार करने के तरीके में बदलाव का कारण बनता है। इस डिसऑर्डर के दौरान आमतौर पर ग्रसित व्यक्ति को उदासीनता और निराशा की भावना महसूस होती है। कुछ दिनों के अंदर डिप्रेशन के कारण व्यक्ति बहुत दुखी महसूस करने लगता है। इसलिए इन संकेतों के दिखने के बाद जरूरी है कि आप इस बात पर ध्यान दें, क्योंकि ये भावनाएं एक मामूली समस्या को लेकर निराश होने से कहीं अलग हैं और इनका असर लंबे समय तक रहता है। डिप्रेशन एक मानसिक बीमारी होने के कारण आपके दिमाग को बुरी तरह प्रभावित करती है। आइए जानते हैं कि डिप्रेशन दिमाग को कैसे प्रभावित करता है। दोस्तों, डिप्रेशन आमतौर पर हमारे दिमाग के हिप्पोकैम्पस, अमिगडाला और प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स हिस्सों से प्रभावित करता है। हिप्पोकैम्पस हमारे दिमाग का मुख्य हिस्सा होता है। यह कोर्टिसोल के कम उत्पादन के लिए और हमारी मेमोरी को स्टोर करने के लिए जिम्मेदार होता है। कोर्टिसोल एक स्ट्रेस हार्मोन है जिसका स्तर बढ़ने पर हमें शारीरिक तनाव और मानसिक तनाव अनुभव होता है। डिप्रेशन की समस्या तब उत्पन्न होती है जब स्ट्रेस के रेस्पॉन्स में या शरीर में रासायनिक असंतुलन के कारण कोर्टिसोल का अधिक उत्पादन होने लगता है। शरीर में कोर्टिसोल का स्तर बढ़ जाने से ब्रेन सेल्स या न्यूरॉन्स के फॉर्मेशन में परेशानी होने लगती है। ये न्यूरॉन्स हिप्पोकैम्पस के एक हिस्से डिनेट गाइरस में बनते हैं। डिप्रेशन के कारण पहले से मौजूद न्यूरॉन्स सिकुड़ने लगते हैं, जिससे आपको चीजें याद रखने में दिक्कत होती है। वहीं दूसरी ओर प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स, जो कि हमारे दिमाग का सामने वाला हिस्सा है, दिमाग के मुख्य कार्य करने में मदद करता है। यह हिस्सा भावनाओं, निर्णय लेने और यादों को बनाने के लिए काम करता है। डिप्रेशन के दौरान जब कोर्टिसोल का स्तर बढ़ जाता है तो इस हिस्से का आकार कम होने लगता है। डिप्रेशन के कारण यह हिस्सा ठीक से काम नहीं करता। इसके कारण शरीर में अन्य हार्मोन और केमिकल्स रिलीज होते हैं, जिससे असंतुलन बढ़ता है। डिप्रेशन का उपचार कैसे मदद करता है?
डिप्रेशन के उपचार के लिए जरूरी है कि कोर्टिसोल के स्तर को संतुलित किया जाए। इसके अलावा शरीर में केमिकल के स्तर को कम करना भी जरूरी होता है। साथ ही कुछ प्राकृतिक तरीके और थेरेपी भी इस डिप्रेशन से छुटकारा पाने में मदद करती हैं। दोस्तों, ये कुछ प्रभाव हैं जो डिप्रेशन के कारण ग्रसित व्यक्ति के दिमाग पर पड़ते हैं। दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी प्लीज हमें कमेंट कर जरूर बताएं और हमारी इस जानकारी को लाइक व शेयर जरूर करें। धन्यवाद।